नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका Newz World India में। मैं हूं आपके संग प्रद्युम्न शर्मा।
और मैं हूं आपके साथ कावेंद्र चौहान। Corona vaccine बनकर तैयार है, खेप रवाना हो चुकी है और सप्लाई भी शुरू कर दी गई है। आपको बता दूं कि दिल्ली में आज पहली खेप पहुंचाई गई है। एयर india का बयान आया है, उन्होंने बताया है कि पहली खेप जो कि साढ़े सात सौ किलोग्राम वजनी है, उसमें 5.76 लाख जो है वैक्सीन की डोसेज हैं। तो Corona vaccine बनना शुरू हो चुका है और इसका पहुंचाना, सप्लाई करना भी शुरू हो चुका है। ऐसे में ये बहुत बड़ी खुशखबरी है और देश के लिए गर्वान्वित करने वाली भी बात है, क्योंकि तमाम जो बाकी देश हैं उनकी नज़र भी इसको लेकर भारत पर बनी हुई है। तो प्रद्युम्न, ये बताइए कि जिस तरीके से Corona vaccine बनती है, बहुत इसका इंतजार किया जाता है, वैक्सीन बनकर तैयार है और खेप पहुंचना भी शुरू हो गई है।
जी।
तमिलनाडु सरकार बताती है कि उनके पास ही पहुंच चुकी है, पूना से अहमदाबाद जाती है, इधर से उधर जाती है।
हम्म। जी।
ऐसे में जो खबर के इतर जो बात है वो ये है कि जो तमाम जो विपक्ष पार्टियां हैं, मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ समाजवादी पार्टी की, समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष जो हैं अखिलेश यादव, वो कहते हैं कि वो इस वैक्सीन को नहीं लगवाएंगे, लगवाएंगे नहीं, और जब उनकी सरकार आएगी तब जो वो वैक्सीन बनाएंगे वो उसको लगवाएंगे।
हम्म। हम्म।
ये किस हद तक का राजनीतिक बयान है जो कि शर्मनाक है?
बिल्कुल कावेंद्र, जिस तरीके से आप जिक्र कर रहे हैं कि जिस तरीके से सपा अखिलेश यादव लगातार ये बयान दे रहे थे, उन्होंने इस बात का भी जिक्र किया था कि 2022 में अगर उनकी सरकार बनती है तो वो वैक्सीन मुफ्त में लोगों तक पहुंचाने का काम करेंगे। तो इससे साफ तौर पर ये जाहिर हो जाता है कि यहाँ पर भी राजनीति खेली जा रही है, क्योंकि यहाँ पर ये उनको खुशी नहीं है कि वैक्सीन आ चुकी है तो अब वैक्सीन आ जाएगी तो लोगों का भला होगा, कोरोना काल खत्म हो जाएगा। लेकिन उनको इस चीज़ की चिंता है कि कैसे लोगों को अपनी तरफ आकर्षित किया जाए, 2022 के लिए अपनी रणनीति बनाई जाए। और सबसे बड़ी बात तो ये है कि हमेशा देखा गया है सपा परिवार में हमेशा मतभेद रहते हैं। ऐसे में मुलायम सिंह यादव की छोटी बहू अपर्णा यादव ने इस बात का जिक्र किया। उन्होंने कहा कि अखिलेश भैया ने जो बयान दिया है वो सरासर गलत है और ऐसा कोरोना को लेकर तो उन्होंने बिल्कुल नहीं कहना चाहिए था। भले ही वो वैक्सीन ना लगवाएं, लेकिन इस तरीके का जिक्र उनको नहीं करना चाहिए था। तमाम ऐसी पार्टियां हैं, कांग्रेस की बात करते हैं, कांग्रेस इस बात का जिक्र कर रही है कि हम इस वैक्सीन के ऊपर भरोसा कैसे करें। तो ये वैक्सीन बीजेपी नहीं लाई ना, ये वैक्सीन तो डॉक्टर के कंफर्मेशन के बाद लोगों तक पहुंचाई जा रही है। और सीधी सी बात तो ये हो जाती है कि कोई भी वैक्सीन जब किसी भी देश में जाती है, चाहे वो कोई भी देश हो, तो उससे पहले जो विशेषज्ञ होते हैं उनकी जांच परख के बाद ही वो वैक्सीन जनता तक पहुंचाई जाती है, क्योंकि उसके साइड इफेक्ट्स भी कई सारे होते हैं। ऐसे में वैक्सीन पर भरोसा तो पूरा आम जनता को है, खैर, लेकिन जो विपक्षी दल है वो जरूर इसका विरोध कर रहे हैं।
जी बिल्कुल, पुजारी हैं तो पूजा करेंगे ही, अब राजनेता हैं तो राजनीति करेंगे ही।
हम्म।
लेकिन इस राजनीति से कितना गलत असर पड़ता है जनता पर, उनके समर्थकों पर, उनके फॉलोअर पर, क्योंकि इसके बाद जो तमाम, जब अखिलेश यादव ने ये जो बयान दिया था उसके बाद जो तमाम एमएलसी कहें या फिर एमएलए कहें, कई लोगों के बयान आए थे। उन्होंने कहा कि हम वैक्सीन नहीं लगवाएंगे और उन्होंने समर्थकों से भी आह्वान किया जो उनके खुद के समर्थक थे कि आप लोग भी वैक्सीन नहीं लगवाएगा। ऐसे में जो खतरा है वो लगातार बढ़ता चला जाता है। एक और विपक्षी पार्टी है मायावती, हालांकि उन्होंने इसका समर्थन किया है, Corona vaccine को लेकर उन्होंने स्वागत किया है, समर्थन किया है।
हम्म।
अब इसको थोड़ा सा ब्रॉड एंगल से समझाने की कोशिश करते हैं। ब्रॉड एंगल से जब मैं समझाने बैठता हूं, हमारे देश में राजनीति है वो होती है, होती रही है। विपक्ष जो है वो हमेशा जो कोई चीज़ है उसको गलत ही ठहराता है और सरकारें हमेशा उसको मास्टर स्ट्रोक बताती ही बताती हैं। लेकिन अगर मैं इसको ब्रॉड एंगल पर ले जाता हूँ, अगर इसको वैश्विक स्तर पर ले जाता हूँ, तो मैं आपको बता दूं कि कई देश ऐसे हैं जो भारत के सामने आस लगाए बैठे हैं, भारत के सामने खड़े हैं कि वैक्सीन उनको भी मुहैया कराई जाए। मतलब भारत का जो अब दर्जा है, भारत का जो अब चेहरा है वो इतना बड़ा हो चुका है कि देश जो है, बाकी जो देश हैं उसके सामने खड़े हैं कि आप हमें corona vaccine दीजिए। मैं प्रद्युम्न इस बात को इसलिए कह रहा हूं क्योंकि जब corona virus जब शुरू होता है, जब महामारी का दौर शुरू होता है, तो इस चीज़ की बड़ी शंका थी कि ये जो वैक्सीन है ये कहीं ना कहीं वेस्टर्न कंट्रीज जो है वो पहले बनाएंगी, बड़ी कंट्रीज, अमेरिका की तरफ लोग देख रहे थे, रशिया की तरफ देख रहे थे, भारत को कहीं ना कहीं यहाँ के लोग भी कम आंकने की कोशिश कर रहे थे।
हम्म।
लेकिन भारत ने साबित कर दिया कि भारत जो है वो सुपर पावर बनने की पूरी तैयारी में है। भारत जो है वो सुपर पावर बन के ही रहेगा। वैक्सीन इसका सबसे पहला और बड़ा उदाहरण है। एक चीज़ मैं यहाँ पर अपने दर्शकों के लिए क्लियर कर दूं कि भारत में जो वैक्सीन है वो दो इंस्टीट्यूशंस बना रहे हैं। पहला है Serum Institute ऑफ पुणे, वो एक वैक्सीन बना रहा है जिसकी खेप जो है वो पहुंचाना शुरू कर दी गई है, और दूसरी जो वैक्सीन है वो bharat biotech बना रहा है हैदराबाद से, जिसकी सप्लाई भी शुरू कर दी गई है। अब आता हूं मैं अपनी पहली बात पर कि जो बाकी देश हैं जो भारत से corona virus, कोरोना की वैक्सीन की जो आस लगाकर बैठे हैं, उनके नाम अगर मैं यहां पर बता दूं, Brazil, Morocco, Saudi Arab, Myanmar, Bangladesh और साउथ अफ्रीका, ये बड़े देश हैं। ये भारत के सामने आस लगाकर बैठे हैं कि इनको वैक्सीन भारत देगा। अब भारत के ऊपर ये बात है कि भारत किसको किसको कितनी वैक्सीन उपलब्ध कराता है, ये भारत के ऊपर है सब चीज़ें। इसके साथ ही बता दूं कि प्रायोरिटी की बात करूं, अगर अंदर खाने की खबरों की बात करता हूं प्रद्युम्न, तो प्रायोरिटी जो है अभी तक देखी जा रही है कि भारत जो है वो जो उनके नेबरिंग कंट्रीज है, पहले अपना जो ध्यान है उन पर केंद्रित कर रहा है। भारत सोच रहा है कि जो नेबर कंट्रीज हैं उनको पहले वैक्सीन मुहैया कराई जाए, जिसमें अगर जिक्र किया जाए तो नाम है बांग्लादेश, भूटान, नेपाल, श्रीलंका और अफगानिस्तान का।
जी।
इनको सबसे पहले वैक्सीन जो है इन तक पहुंचाई जाएगी। तो ऐसे में सवाल जो उठता है वो ये है प्रद्युम्न, जब विदेशी कंट्रीज जो है, जो विदेश की जो कंट्रीज हैं वो जब खड़े होकर ये कहती हैं कि भैया हमें भी वैक्सीन दे दीजिए, तो ऐसे में भारत सरकार के सामने जब ऐसा विपक्ष है जो कहता है कि बीजेपी की वैक्सीन है, अरे बीजेपी की वैक्सीन ये कैसे हो सकती है जब इसको बनाया वैज्ञानिकों ने है, तो इस चीज़ को समझना कितना मुश्किल हो जाता है इन जैसी तमाम राजनीतिक पार्टियों के लिए।
हम्म। हम्म। बिल्कुल, जिस तरीके से आपने जिक्र किया कि जो बाहर के देश हैं, जो इतने बड़े देश हैं, वो भारत से आस लगा के बैठे हुए हैं। सबसे बड़ी बात तो इसमें ये हो जाती है कि जिस तरीके से प्रधानमंत्री मोदी ने भी इस बात का जिक्र किया है कि जो दो वैक्सीन है वो हमारे भारत में ही बनी है। सबसे बड़ी बात तो, सबसे बड़ी उपलब्धि तो ये है। और उसकी कीमत की अगर बात करते हैं तो दोनों ही वैक्सीन की कीमत 200 से लेकर 300 रुपए के बीच में होगी।
ये सबसे अच्छी बात है कि आम जन तक आराम से वैक्सीन पहुंच जाएगी। Brazil के प्रधानमंत्री बार-बार पीएम मोदी से इस बात का जिक्र कर रहे हैं कि आप हम तक यहां पर वैक्सीन पहुंचाएं। तो जब बाहर के देश जो इतने पढ़े लिखे देश हैं, इतने अच्छी उपलब्धि पर वो देश है, तो जब वो लोग इस बात का जिक्र कर रहे हैं, वो मांग कर रहे हैं, जिक्र तो नहीं, वो साफ तौर पर मांग कर रहे हैं, क्योंकि Brazil के प्रधानमंत्री ने दो बार मांग की है प्रधानमंत्री मोदी से कि आप वैक्सीन हमें दें। तो ऐसे में जब वो लोग भरोसा कर रहे हैं तो इस बात से साफ तौर पर जाहिर हो जाता है कि जो विपक्षी पार्टी है वो सरासर यहां पर राजनीति कर रही है। राजनीति के अलावा उनको कुछ दिखाई नहीं देता। जब कोरोना काल आया था तो ऐसे में जब भी राजनीति की गई थी, लेकिन जब अब वैक्सीन आ रही है तो अभी राजनीति की जा रही है। तो ये कहीं ना कहीं गलत हो जाता है, क्योंकि ये राजनीतिक अपनी जगह है, लेकिन जो आम जन है उनकी जो सुख सुविधा है, उनकी सुरक्षा के लिए ये वैक्सीन आई है, तो वो सुरक्षा बेहद जरूरी हो जाती है। आप अभी ये भी जिक्र कर रहे थे कि जिस तरीके से अखिलेश यादव ने इस बात की मनाही कर दिया कि वो वैक्सीन नहीं लगाएंगे, उनके जो समर्थक हैं वो भी इस बात को फॉलो करने की बात करेंगे, लेकिन जब वो समर्थक इस चीज को समझेंगे कि ये हमारी अच्छाई के लिए है, ये वैक्सीन आई है, तो हमें अगर हमारी मृत्यु हो जाती है तो उसके बाद अखिलेश यादव तो उनका घर का पालन नहीं कर पाएंगे ना, करेंगे तो वो कार्यकर्ता खुद ही। तो ऐसे में वो इस बात को समझेंगे कि जब वैक्सीन आई है तो वैक्सीन जरूर लगवाएंगे। ऐसे में अखिलेश यादव का जो बयान आया है वो वाकई में सोचने में मजबूर कर देता है कि आखिरकार ऐसे मुद्दों पर भी राजनीति हो सकती है क्या?
जी बिल्कुल, अखिलेश यादव सरीखे नेता अगर अपनी समझने की जो क्षमता है उसको थोड़ा बढ़ा ले तो इससे उनके समर्थकों का भी भला होगा और देश का भी भला होगा। इसके साथ ही आपने पैसों का भी जिक्र किया, कॉस्ट के जिक्र की, वैक्सीन आखिर होगी कितने की, क्योंकि ये जो शंका है बहुत लोगों के मन में है कि इसका कॉस्ट क्या होगा।
हम्म।
कहीं पर भ्रामक जानकारियां भी फैलाई जा रही हैं, कहीं पर बताया जा रहा है कि 3500 की एक वैक्सीन होगी, कहीं पर कहा जा रहा है कि नहीं फ्री में लगाई जाएगी। सरकारें जो है दावा करती हैं कि ये वैक्सीन जो है फ्री में मुहैया कराई जाएगी, लेकिन कहीं ना कहीं लोग इस चीज़ को समझते हैं कि फ्री में कैसे, क्योंकि अगर प्रोसेस हो रही है कोई चीज़, बन रही है कोई चीज़, तो उसकी कुछ ना कुछ तो कॉस्ट ऑफ मैन्युफैक्चरिंग होगी।
हम्म।
तो अगर कॉस्ट ऑफ मैन्युफैक्चरिंग होगी तो ये उनको फ्री में कैसे उपलब्ध कराई जा रही है। तो इसके ऊपर मैं आपको बता दूं कि Serum Institute ऑफ पुणे के जो अदार पूनावाला ये हैं, उन्होंने बताया है कि ये वैक्सीन जो है पर कॉस्ट बता रहा हूँ, एक वैक्सीन का जो कॉस्ट है 200 रुपीज़ है, जो स्पेशली गवर्नमेंट को अवेलेबल कराई जा रही है। और गवर्नमेंट उसको कितने में देती है वो गवर्नमेंट के ऊपर छोड़ा गया है।
हम्म।
हालांकि गवर्नमेंट ने सीधे कह दिया है कि पहली जो प्रायोरिटी है, जो पहली जो चरण किया जाएगा, जैसे चुनाव में चरण होता है वैसे ही यहाँ पर vaccination का जो पूरा कार्यक्रम चलेगा, जो टीकाकरण का पूरा कार्यक्रम चलेगा, उसको भी चरणों में बांटा गया है। तो अभी तक पहले चरण की जो जानकारी दी गई है उसमें यह बताया गया है कि पहले चरण में जो vaccination होगा वो हेल्थ केयर वर्कर्स और फ्रंटलाइन वर्कर्स को वो वैक्सीन लगाई जाएगी, वो टीकाकरण जो है इन लोगों पर लगाया जाएगा। इसके बाद अगर दूसरी बात निकलकर सामने आएगी तो ये है कि साठ, साठ साल से जो ऊपर के लोग हैं उन पर यह टीकाकरण किया जाएगा। लेकिन जो ज़रूरी सवाल है वो बिल्कुल टिका हुआ है और साफ है कि अखिलेश यादव सरीखे नेता, शशि थरूर एक बहुत बड़े नेता हैं कांग्रेस के, ऐसे लोग जब देश की बनाई हुई मेड इन india वैक्सीन्स पर भी सवाल खड़े करते हैं, वो ऐसी बातें करते हैं। मैं एक उदाहरण के लिए बताना चाहता हूँ, शशि थरूर कांग्रेस के बड़े नेता, शशि थरूर ने कहा, सवाल उठाया, बोला इसका फाइनल ट्रायल नहीं हुआ है, फाइनल ट्रायल नहीं किया गया है। ऐसे में जब वैज्ञानिकों से बात की जाती है तो वैज्ञानिक बताते हैं कि फाइनल ट्रायल अगर करने बैठ जाते हैं तो इसमें सात से आठ साल का वक्त लगता है। अभी जो वैक्सीन जो उपलब्ध कराई जा रही है वो इमरजेंसी यूज़ के लिए है, वो चलेगी। अभी जो प्रोसेस है वो रुका नहीं है, बनकर तैयार नहीं हो गई, दवाई बनकर तैयार हो गई, आपके घरों तक पहुंचा देगी, ऐसा नहीं है। जो कार्यक्रम है वो लगातार चल रहा है, जो रिसर्च है वो लगातार चल रही है। ये जो पहली जो खेप रवाना हो रही है ये वैक्सीन है, इनका जिस स्टैंडर्ड तक इसका ट्रायल करना था कि जहां तक आपको ये नुकसान नहीं पहुंचाती है प्रद्युम्न, और जहां तक ये हमारी क्षमता को बढ़ाती है, हमारी जो अंदर जो क्षमता है उसको बढ़ाती है वायरस से लड़ने के लिए, तो वहां तक के लिए वैज्ञानिकों ने कहा है।
हम्म। जी। हम्म।
मैं एक और बार इसको दोबारा से रिपीट कर देता हूं, ये बात वैज्ञानिकों ने कही है, किसी राजनेता ने नहीं कही है, बीजेपी के किसी बड़े नेता ने नहीं कही है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी नहीं कही है। यह वैज्ञानिकों ने बात कही है कि इसका उस हद तक ट्रायल कर लिया गया है जिस हद तक ज़रूरत थी, जहां तक वो समझते थे।
हम्म। बिल्कुल।
अब ऐसे में जब वैज्ञानिक खड़े होकर इस बात को कह देते हैं, जब वो स्पष्टीकरण दे देते हैं कि ये उस हद तक बनकर स्टैंडर्डाइज्ड हो चुकी है जहां तक किसी को भी कोई मतलब साइड इफेक्ट नहीं होगा या फिर किसी को भी कोई परेशानी नहीं आएगी, तो ऐसे में ये नेता किस हवाले से, किस सोर्स से ये बात कहते हैं जो जनता को कहीं ना कहीं, जो जनता का ध्यान है वो भटकाती है, जो जनता का जो भरोसा है उसको कमजोर करती है। इससे जनता का नुकसान होता है सीधे सीधे। इससे समर्थक जो है उनके ज़्यादा खुश हो सकते हैं। बीजेपी है कि बीजेपी के जो वैक्सीन आई है उसको बीजेपी से जोड़कर देखा जा रहा है कि लोग मोदी मोदी कर रहे हैं कि वैक्सीन आ गई है मोदी। इसको इस एंगल से शायद ना समझना चाहिए ना देखा जाना चाहिए।
हम्म।
इसको इस एंगल से देखना चाहिए कि हमारा जो देश है उसने दो वैक्सीन डेवलप की हैं और ये बहुत गौरव की बात है, खुशी की बात है और हर्ष की बात है।
बिल्कुल। हम्म।
इस पर राजनीति नहीं होनी चाहिए। लेकिन जैसा कि हर इस देश में अगर यहाँ पर पत्ता भी हिल जाए तो उस पर भी राजनीति खड़ी हो जाती है।
हम्म।
तो ऐसे में जब तक ये राजनीति होती रहेगी इस देश में तो इसी तरह की चीजें भी सामने आती रहेंगी। अगली बात जो प्रद्युम्न हम लोग करना चाहेंगे यहाँ पर वो ये है कि खेप रवाना कर दी गई है 16 जनवरी से ये जो टीकाकरण का जो कार्यक्रम है, जो अभियान है वो चलाया जाएगा।
हम्म। जी।
इसके लिए अभी थोड़े दिनों पहले ही मॉक ड्रिल टाइप का किया गया था, ये देखा गया था कि किस तरीके से इस अभियान को चलाया जाना चाहिए।
हम्म। हम्म।
आप इसमें क्या समझते हैं कि कितनी मतलब कंफर्ट जोन जो होता है, एक लेवल जो होता है वो कैसे रहेगा, इसमें कितनी परेशानियां देखने को मिलेंगी, क्या-क्या चीजें इसमें रहेंगी?
हम्म। बिल्कुल, जिस तरीके से आपने जिक्र किया कि जब 16 तारीख से टीकाकरण शुरू हो जाएगा तो ऐसे में सरकार ने तो इस बात का पहले जिक्र कर दिया है कि पहले फ्रंटलाइन वॉरियर और हेल्थ केयर वर्कर्स को सबसे पहले वैक्सीन उपलब्ध कराई जाएगी। तो उसके लिए अ, अ, सभी जिलाधिकारी को भी आदेश दे दिए गए थे कि जिस तरीके से वहां पर व्यवस्थाएं चल रही है, जो मॉक ड्रिल चल रही है, वो वहां पर जाके देखें किस हिसाब से वहां पर काम किया जा रहा है। और पूरी मॉक ड्रिल हुई है। मॉक ड्रिल का मतलब ये हो जाता है कि कैसे कैसे लोग आएंगे, किस तरीके से vaccination उनको प्रोवाइड कराई जाएगी और उसके बाद वहां से लोग कैसे जाएंगे, वो सब व्यवस्था वहां पर सेट कर ली गई है। लेकिन फिर भी ये सवाल उठना बहुत लाजमी हो जाता है कि इतनी संख्या में जब वहां पर लोग पहुंचेंगे, क्योंकि कोई संख्या जो है लोगों की वो सीमित नहीं की गई है कि इस दिन में इतने लोग पहुंचेंगे, अभी ऐसी कोई जानकारी सामने नहीं आई है। हो सकता है 16 तारीख से पहले 3 दिन बचे हैं तो ऐसे में कोई संख्या भी सीमित हो जाए, लेकिन अभी ऐसा कुछ सामने तो नहीं आया। लेकिन यह जरूर कहा जा सकता है कि vaccination का जो काम है वो शुरू हो गया है, तो कहीं ना कहीं लोगों को अब आराम मिल जाएगा। लेकिन यह भी कहना गलत नहीं होगा कि vaccination का जो प्रक्रिया चलेगी वो जरूर जटिल हो जाएगी।
जी बिल्कुल, प्रक्रिया तो जटिल होगी ही क्योंकि पॉपुलेशन जो है बहुत ज़्यादा है, डेंसिटी के हिसाब से देखते हैं तो बहुत ज़्यादा हो जाती है।
हम्म।
बाकी कंट्रीज़ को अगर हम आंकने बैठ जाते हैं तो बहुत छोटी है।
बिल्कुल।
लेकिन दिल्ली के दर्शकों के लिए जानना बहुत ज़रूरी है कि दिल्ली में अभी तक जो तैयारी है वो इस लिहाज से है कि यहाँ पर कोरोना वैक्सीनेशन सेंटर्स बनाए जाएंगे। इसको भागों में बांटा गया है, जैसे कि नॉर्थ दिल्ली में एक होगा, वेस्ट दिल्ली में अलग हिसाब से होंगे, साउथ दिल्ली में अलग कोरोना वैक्सीनेशन के सेंटर्स बनाए जाएंगे। इस हिसाब से उनको वैक्सीनेट किया जाएगा। वहाँ पर लोगों को बताया जाएगा कि आपका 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 आपके पास मैसेजेस पहुँचते हैं किसी भी तरीके से। हालांकि अब इसकी आधारिक आधिकारिक पुष्टि नहीं हुई है कि किस तरीके से किया जाएगा, लेकिन सेंटर्स बनाने की बात कही गई है कि सेंटर्स बनाए जाएंगे डिजायर्ड लोकेशंस पे। इसी के साथ दिल्ली के हेल्थ मिनिस्टर सत्येंद्र जैन का बयान आया। उन्होंने बताया कि पहले जो फेज होगा उसमें इक्यावन लाख लोगों को टीका लगाया जाएगा। ये बहुत बड़ा फिगर है, अगर इसको देखने बैठ जाते हैं ये प्रक्रिया जो है किस लेवल तक की जटिल रह सकती है, क्योंकि लाखों की यहाँ पर बात हो रही है, एक कंट्री बन जाती है लाखों में। कई जो दूसरे देश हैं, जब वहाँ पर जब कोरोना महामारी की भी बात आई थी तो वहाँ पर भी यहाँ पर लाखों की बात बहुत छोटे लिहाज से कह दी जाती है, तो ये प्रक्रिया कितनी जटिल हो सकती है।
बिल्कुल। बिल्कुल, जिस तरीके से आप थोड़ी देर पहले जिक्र भी कर रहे थे कि चुनाव में जो पोलिंग बूथ होते हैं, चुनाव के तरीके की जो प्रक्रिया होती है वो भी यहाँ पे अपनाई जाएगी, तो शायद वही फॉर्मूला जो है वो यहाँ पर लागू किया जाएगा कि एक तरीके से वहाँ बूथ होते थे तो यहाँ पर सेंटर बनाए गए हैं। ऐसे में वैक्सीनेशन सेंटर जब लोग पहुँचेंगे तो वहाँ पर जिस तरीके की प्रक्रिया फॉलो करने के लिए जो इंस्ट्रक्शन दिए जाएंगे उस तरीके की प्रक्रिया वहाँ फॉलो होगी और सभी लोगों तक आराम से वैक्सीनेशन किया जा सकता है। ऐसे में ये बात भी सबसे महत्वपूर्ण हो जाती है क्योंकि वैक्सीनेशन में कोई ज़्यादा समय तो लगता नहीं है, ज़्यादा से ज़्यादा दो मिनट या तीन मिनट में अगर आप फॉरेन डॉक्टर के पास जाते हैं तो चार से पांच मिनट के पास आपका वैक्सीनेशन आपको प्रोवाइड हो जाएगा, आपको टीकाकरण आपका हो जाएगा। तो ऐसे में ये कहा जा सकता है कि जिस तरीके से जो सरकार ने पूरी एक मॉक ड्रिल करवाई है तो उस मॉक ड्रिल का कहीं ना कहीं लोगों को फायदा मिलेगा। आप जिक्र भी कर रहे हैं कि दिल्ली में इक्यावन लाख लोगों को सबसे पहले टीका लगना है, तो इक्यावन लाख वाकई में बहुत बड़ी संख्या हो जाती है, लेकिन दिल्ली अपने आप में कोई छोटा शहर नहीं है। तो ऐसे में कहीं ना कहीं ये बात भी है कि इक्यावन लाख लोगों, लोगों को किस तरीके से भागों में बांटा जाएगा ये जरूर देखने वाली बात होगी, लेकिन इसके लिए अधिकारी बैठे हुए हैं, उन्होंने कुछ ना कुछ तो इसके लिए सोचा ही होगा।
इसके साथ ही ये भी देखा जाएगा प्रद्युम्न की जो फॉरेन कंट्रीज हैं वहां पर इसकी मांग उठ रही है, क्योंकि पूरा विश्व जो है इस तरफ भारत की तरफ देख रहा है, पूरा विश्व भारत की तरफ देख रहा है कि लोगों ने वैक्सीन बनाई है, दो वैक्सीन बन गई है, सप्लाई शुरू हो गई है और बहुत ही एक फ्री में, इसको समझना बहुत मुश्किल हो जाता है कि फ्री में वैक्सीन बांटी जाएगी, एक बहुत बड़ा वैक्सीनेशन का प्रोसेस चलेगा।
हम्म। बिल्कुल। हम्म। हम्म।
जिस कंट्री में सौ करोड़ से ऊपर की जनसंख्या होती है उस कंट्री में वैक्सीनेशन का जो प्रोसेस है पूरा वो इतनी आसानी से कैसे हो सकता है। पूरे विश्व की इस पर निगाह टिकी हुई है। और वैक्सीन की अगर बात करी जा रही थी, जहां पर हम रेट बता रहे थे, तो वहां पर एक और बात इसमें एड ऑन करना चाहूंगा कि अदार पूनावाला जो कि Serum Institute के हैं पुणे से, उन्होंने बताया है कि टू हंड्रेड रुपीज़ जो वो गवर्नमेंट को प्रोवाइड करा रहे हैं उससे भी ज़्यादा कॉस्ट है उसको बनाने की, लेकिन वो इसको कम करके फिर भी गवर्नमेंट को दे रहे हैं और गवर्नमेंट जो है वो जनता तक इसको फ्री में पहुंचा रही है। लेकिन जो रवैया जो विपक्षी पार्टियों का अभी तक रहा है, जिसमें अखिलेश यादव की मैं सीधे सीधे बात करूंगा, जो अखिलेश यादव ने जिस तरीके से कहा है वो कहीं ना कहीं बहुत गलत है, बहुत ख़राब है और बहुत शर्मनाक बयान है, क्योंकि इससे लोगों के मन में भ्रम पैदा होता है, शंका पैदा होती है, खतरा पड़ता है, जो कि देश के लिए भी कहीं ना कहीं एक बड़ा खतरा बनकर उभर सकता है। Over to you Pradyumna.
बिल्कुल, जिस तरीके से आप जिक्र कर रहे हैं बिल्कुल सही कह रहे हैं कि अखिलेश यादव ने जिस तरीके से बयान दिया है तो वो वाकई में शर्मनाक बयान है। ऐसा बयान इस चीज़ में तो नहीं देना चाहिए था, क्योंकि जिस तरीके का ये मुद्दा है ऐसे में लोगों के हित के लिए सरकार काम कर रही है। और फिर से इस बात को दोहराऊंगा कि ये वैक्सीन बीजेपी की नहीं है, ये वैक्सीन डॉक्टर और विशेषज्ञों के द्वारा बनाई गई है और बड़ी ही जांच परख करने के बाद ये वैक्सीन अब भारत में आ रही है। बिल्कुल ये कहा जा सकता है कि अब लोगों की जो परेशानी है वो ज़रूर खत्म हो रही है, लेकिन vaccination होने के बाद भी जो कोरोना के नियम है वो ज़रूर आपको पालन करने हो जाएंगे। लेकिन 16 जनवरी देश के एक इतिहास में सबसे बड़ी तारीख मानी जाएगी, क्योंकि कोरोना काल की जो लड़ाई थी, लाखों लोगों की मृत्यु हो गई, परेशानियों का सामना करना पड़ा, लेकिन अब 16 तारीख के बाद ये सभी परेशानी खत्म हो जाएंगी। फिलहाल इस खास पेशकश में सिर्फ इतना ही। बने रहिए Newz World India के साथ। नमस्कार।